तेईस तारीख को जब पटना में विपक्षी दलों का बैठक चल रहा होता, उसी वक्त प्लान था कि जीतन राम मांझी महागठबंधन से अलग हो जाते और जीतन राम मांझी जब तेईस तारीख को महागठबंधन से अलग होते तब सोचिए क्या हो जाता। ये हो जाता कि जो भी लोग अलग-अलग राज्य से विपक्षी दलों के बैठक में शामिल होने के लिए आने वाले थे, उन लोगों का भरोसा नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव से उठ जाता और नीतीश कुमार की ये मुहिम महाफ्लॉप हो जाती। और ये सब बातें हम हवा में नहीं कर रहे हैं। नवभारत टाइम्स ने एक स्टोरी की है जिसका स्क्रीनशॉट अभी आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे और उसके हिसाब से तेईस तारीख को जो बैठक होने वाला था विपक्षी दल का, जो होगा भी, उसी दिन जीतन राम मांझी और उनके बेटे इस बात का ऐलान करने वाले थे कि हम लोग महागठबंधन को छोड़ रहे हैं और उसी दिन वो लोग एनडीए का हिस्सा बन जाने वाले थे। अब सवाल कि आखिर ये खबर निकलकर कैसे सामने आई? नवभारत टाइम्स ने अपने स्टोरी में लिखा है कि जेडीयू के एक सीनियर नेता ने इस बात की पुष्टि की है कि इस बात का भनक जदयू को लग चुका था कि जीतन राम मांझी छोड़ने वाले हैं, इसीलिए ऐसी परिस्थितियां बना दी गई कि जीतन राम मांझी महागठबंधन को जल्दी छोड़ दें और तेईस तारीख की को जो विपक्षी दलों का बैठक होने वाला है उस पर कोई असर ना पड़े। पूरी कहानी आपको सुनाएंगे और बताएंगे कि कैसे डैमेज कंट्रोल किया गया, तेजस्वी यादव आखिर कैसे डैमेज कंट्रोल करने में कामयाब रहे, जीतन राम मांझी का पूरा प्लान क्या था। लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिए, मेरा नाम प्रशांत राय है। ये वीडियो कान्हा सेल्स के द्वारा प्रायोजित है। कान्हा सेल्स बिहार का एक ऐसा फर्नीचर का ब्रांड है जो आपको बहुत कम पैसों में बहुत बढ़िया फर्नीचर देता है। ये लोग पैकेज में डील करते हैं। अगर आप पचास हजार रुपए का पैकेज लेते हैं तो पलंग, सोफा, ड्रेसिंग के साथ साथ आपका बारह और फर्नीचर मिलता है। अगर आप अठहत्तर हजार वाला पैकेज लेते हैं तो पलंग, सोफा, ड्रेसिंग के साथ साथ आपको फ्रिज, कूलर और वॉशिंग मशीन भी मिलता है। इनकी सबसे अच्छी बात यह है कि बिहार, यूपी और झारखंड में ये लोग सौ किलोमीटर के रेडियस में फ्री में डिलीवरी करते हैं। और ऐसा नहीं है कि ये लोग कम दाम में फर्नीचर दे रहे हैं, इसका मतलब इनकी क्वालिटी खराब है। इनकी क्वालिटी उत्तम है क्योंकि इनके पास अपना मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है और इसीलिए ये लोग कम दाम में अच्छा फर्नीचर दे पाते हैं। अब लौटते हैं जीतन राम मांझी पर। जीतन राम मांझी इस बात की पूरी तैयारी कर चुके थे कि तेईस तारीख को जब पटना में विपक्षी दलों की बैठक चल रही होगी, वो ऐलान करेंगे कि हम महागठबंधन से अलग हो चुके हैं और उसी दिन वो एनडीए में शामिल हो जाएंगे। एक बार बस सोचकर देखिए कि अगर तेईस तारीख को यह घटना होती तो क्या असर पड़ता विपक्षी दलों के बैठक पर और क्या असर पड़ता नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव के इमेज पर। जो नीतीश कुमार भारत भर में घूम घूम कर विपक्षी दलों को इकट्ठा करने का प्रयास कर रहे हैं, वो एकदम से मुंह के बल गिर जाते और तेजस्वी यादव की भी थूथू होती।
एक जदयू के सीनियर नेता ने बताया कि ये भनक लग चुकी थी और इसीलिए ये कांड पहले ही करवा दिया गया, क्योंकि अगर 23 तारीख को ऐसा कुछ भी होता तब नीतीश कुमार कहीं भी मुंह दिखाने के लायक नहीं बचते। अब जीतन राम मांझी छोड़ चुके हैं महागठबंधन को, आज वो दिल्ली पहुंच भी चुके हैं, एनडीए के नेताओं से मुलाकात भी होगी और इसी बात पर अभी बिहार की राजनीति गरमाई हुई है कि कितनी सीटों पर डील होने वाली है, कितने सीट जीतन राम मांझी को भाजपा वाले देते हैं और जीतन राम मांझी साहब कितने सीटों का डिमांड करते हैं। लेकिन 23 तारीख वाली घटना का जिक्र बार बार आ रहा है। कहा जा रहा है कि विपक्षी दलों के बैठक को बर्बाद करने के लिए, नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव के इमेज को खराब करने के लिए यह पूरा षड्यंत्र रचा गया था। लेकिन नीतीश कुमार और सब लोगों को मालूम पड़ जाता है, इस्तीफा पहले हो जाता है, विपक्षी दलों के बैठक के पहले ही वो महागठबंधन को छोड़ देते हैं और जो इसका असर 23 तारीख को होता उससे कम असर अभी हुआ है। बाकी धीरे धीरे जैसे ही सब बात साफ होगा हम आपको बताएंगे। आप जनता जंक्शन देखते रहिए। मेरा नाम प्रशांत राय है। बहुत बहुत धन्यवाद।